हेलो फ्रेंट्स आइम सीए विबीक निगुम और इस वीडियो लेक्ट्र में हम लोग पढ़ने वाले हैं सीए फाइनल ऐसे फ्रेक्टिस मैनुवल के छूटा सा कुश्चन तो चलिए मैं आपको पादना कुश्चन कुश्चन यह है ABN Amro Bank ऑला ABN Amro Bank Amsterdam want to purchase 15 Million against U.S. dollar for funding their nosso account with CanraBank in New Delhi Assuming Interbank rate is this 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 What would be the rate CanraBank could owed for ABN Amro Bank Okay इस पूर्दर इफ दे डील इस ट्रक वाट विल बीड़ विल विल अमांट इस या प्वेशन पहले देख दीजिए अपने इसमें इसमें आप आप आगे प्रसीड करियें अगर कि करें तो प्रस्टन सिंपल है आपको बता दूँ ABN AMRO BANK है MS TURDUM है जो भी है नाम में आप मच जाए नाम को निए बिए सकते हैं तूदेखें नहीं यहीं आपको डॉप कर दूँ की जादा सही है ठीक है ABN AMRO BANK यह है आप इस पेंग है इसको पे करना है, इसको पे करना है, इसको किसी चीज के लिए चाहिए है, देना है, इतना 15 मिलियन, 15 मिलियन रुपीज देना है, तो यह पर्चेस किस से करेगा, इंटर बैंक से, क्योंकि इंटर बैंक रेट ही हमें दिय हुआ है, यह देखिए, इंटर बैंक रेट्स, इंटर बैंक रेट्स, और इस इस इस, और यह यह बाइंग रेट है, यह सेलिंग रेट है, अब यानि एबियन बैंक, इंटर बैंक के स benk rupees 50 lakh इसको देगा ABN M Position और किस से कुछ लेगा लेगा क्या dollar लेगा क्योंकि dollar के ही terms में पिया है rates यह टॉलर किससे लेगा अपने कस्टमर से यह जिस से सब्सक्राइब नोन करेंसी हमारी प्र्पीस 15 million यानि जो भी हमें actually noon currency ये क्याद रखिये पॉल जो भी हमारी noon currency होती है उसको हम लेते हैं बेस पे उसको हम लेते हैं denomination पे ठीक है तो हमको ऐसा rate पता करना है जिसके बेस में रुपीज आए और उपर में क्या है dollar dollar for rupees का rate हमें पता करना है dollar for rupees का अब देखिए dollar for rupees का rate दिया हुआ है जो इसको बदल लेंगे indirect quote में आपको ये पता है यदि ऐसा rate दिया हुआ जो हमारे मतलब कर नहीं है तो इसको cross करके 1 से divide कर देते हैं तो हमारे मतलब कर मतलग का rate आ जाता है , तो हमारा rate आ गिया 1 divided by 1.5 1.3700 और 1 divided by 5.7.365 ठीक है अब यह क्या कर रहा है सेल कर रहा है सेल कर रहा है तो यानि हमारे मतलब का यह वाला रेट हो गया कि यह यह बाइंग रेट था यह सेलिंग रेट तो बस अब हमें करना कुछ नहीं है कितना माउट था हमारा 15 मिलियन यानि 15 मिलियन इन्टु कॉइंट डिवाइड बाइड वाइड पुटी 1.365 कर देंगे तो हमारा आशर आजाएगा मिलियन में जानि कि हमें 15 मिलियन के बदले इंटर बैंक को कितने डॉलर देने पड़ेंगे जैसा कि इसमें लिखा हुआ है ने देने पड़ेंगे इतने डॉलर देने पड़ेंगे इतना सा क्यल्कुलेशन था और इसमें कुछ करना नहीं था है आगे हम लोग बाकी चीज़ें बात करेंगे बात के लेक्चर में बस सिंपल सी बात आप यह दिमाग में रखेंगे इंटर बैंक सी इस बैंक का ट्राजक्शन हो रहा था ठीक है और इंटर बैंक को बेज रहा था इसलिए इंटर बैंक का सेलिंग रेट हमने लिया ठीक है रेट को मेंशा यहां रखी उसी करेंशी का लेते हैं इसका अमाउंट नोन होता है उसी करेंशी का डिरेक्ट लेते हैं तक प्रलिफ्य कैसर और प्रफट प्रफट फिस्लिक टेंड प्रफट पारग प्रफट 212 प्रषा ने लिस्लिकैल।